JHARKHAND COACHING CLASSES कर यूट्यूब चैनल में अपने मन का स्वागत है। तो हमनी व्याकरण के समग्र रूप से देखे के प्रयास करे थी और ई क्रम में हमनी पहला अध्याय के देख चुक रही और यहो देख ली कि पहला अध्याय से कौन कौन सा सवाल पिछले जितना भी JSSC के एग्जाम हुई है सेकर में पूछल जाए है। तो रौरे मन अगर पिछला वीडियो नहीं देखा तो उके जरूर देखा। आज हमनी अगला अध्याय देखब जेकर नाम है कि व्याकरण कर दरकार और परंपरा। तो कोई भाषा ले व्याकरण कर जरूरी क्यों होएला, उकर दरकार काहे ले पड़ेला और नागपुरी व्याकरण के लिखे कर परंपरा क्या रहलक सेकर बारे में हमनी के समझे कर ई अध्याय में समझे कर प्रयास करब। तो ई अध्याय से भी बहुत सारा सवाल बन है, जैसे नागपुरी भाषा का संक्षिप्त परिचय, किताब के बारे में कौन कथन सही है, ऐसा है, नागपुरी सदानी व्याकरण किताब लिखे में कौन सा भाषा का प्रयोग करल जाएला, ये सब सवाल का जवाब हमनी अध्याय के पढ़ल बाद बनाए के प्रयास करब। रांची विश्वविद्यालय में नागपुरी भाषा में पहला शोध केकर है और notes on the Gawari dialects of Lohardaga Chota Nagpur, जेकर बारे में रौरे मन तो जानता हो, जानते हो बा। तो एकर बारे में हमनी जब अध्याय के पढ़ लो उकर बारे में इकर उकर बादे इकर हमनी चर्चा करब। तो चला हमनी देखी ला। तो कहल जाएला हर देश में भाषा कर तीन रूप भेटाएला। सबसे पहला जे रूप होएला से के हमनी बोली कहिला। तो बोली का होएला, तो कहल जाएला बोली जे होएला उ भाषा कर पहिल रूप होएला, यानी कि भाषा कर एक तरह से हमनी कह सकीला कि जे पहला रूप या पहिल रूप होएला वो बोली होएला। बोली से ही कोई भाषा धीरे धीरे बढ़ेला और अपन विस्तार करेला, तब वो भाषा कर रूप लेवेला। कहल जाएला बोली जे हुए वो आम आदमी मन कर भाषा है के आम आदमी मन इके बोले के शुरू करे ना, अपन घर दूरा में बोले ना, अपन जे भी जान पहचान है से के स्थानीय रूप में हमने इकर प्रयोग करीला। यह बोली के जब हमने धीरे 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 जब व्याकरण कर नियम कानून से बांध दीला, तब हम ई बोली जे है वो भाषा का रूप धीरे धीरे पकड़े लागेला और ई जो बोली है धीरे धीरे प्रतिष्ठित भाषा कर एक रूप ले लेवेला। तो बोली के भाषा में बदले कर या बदले ले हमनी के सबसे पहले उनके व्याकरण कर नियम और कानून में बांधे होएला। काहे कि जब भी हम व्याकरण में कोई चीज़ के कोई बोली के बांधी ला तो उ जे बोली होएला से थिर हो जाएला, यानी कि उ बोली कर एक तरह से स्थिरता आ जाएला, उकर में अलग अलग कोई अलग अलग तरी से प्रयोग नहीं करे ना। तो ई तरी हमने देखिला कि कोई बोली है के उ भाषा कर सबसे छोट छोट रूप है के यह बोली के व्याकरण में जब बांध देवल जाएला तो भाषा या प्रतिष्ठित भाषा का रूप लेवे लागेला। जब ई प्रतिष्ठित भाषा जे है अपन व्यापकता मतलब बहुत कोई इके का करबे करे लागबे, बोले लागबे, पूरा देश में राज्य में जब बोले लागबे, तब ई जब अपन व्यापकता के पाए लेवी तब ई जे है राष्ट्रभाषा कर दर्जा हो इके मिल जाए। जैसे कि हमने देख रही नागवंशी राजवंश में का हो रहा कि जे प्रजा रहे ओहो मन, राजा रहे ओहो मन ई भाषा के बोलत रहे, तो ई भाषा के राष्ट्रभाषा या राइज भाषा कर उस समय दर्जा देवल गेलक। तो ई तरी हमने देखिला कि भाषा के तीन रूप होएला, बोली, प्रतिष्ठित भाषा और राजभाषा। जो बोली भाषा का सबसे शुरुआती रूप है के उकर बादे प्रतिष्ठित भाषा जे होएला उके व्याकरण में जब हमनी बोली के बांध देवीला तो प्रतिष्ठित भाषा का रूप ले लेवेला, इकर में साहित्य मन कर रचना होए शुरू हो जाएला। और जब बहुत आदमी मन राइज कर अधिकतर आदमी मन, चाहे वो राजा हो, प्रजा हो, कवि हो, लेखक हो, अपन भाषा में ई बोली कर प्रयोग करे ना लागे ना, तो ई बोली धीरे धीरे प्रतिष्ठित भाषा होते होते राजभाषा कर भी या राष्ट्रभाषा कर भी इकर दर्जा मिल जाएला। तो ई तरह हमनी भाषा कर तीन रूप के देख ली। अब हमनी आगे देखे के प्रयास करब। यहाँ यह बताल जाए संसार कर हर भाषा के नियम कानून में बांधल जाएला। कोइयो चीज़ के अगर नियम कानून से नहीं बांधब तो उ जे है उकर में स्थिरता नहीं हुई। भाषा जब नियम कानून से बंधाया जाएला तो उकर में अलग अलग आदमी मन अलग अलग तरह से प्रयोग नहीं करे ना, उकर में एक रूपता आ जाएला। चाहे हमनी कहूँ उके पढ़ब लिखब चाहे बोलब तो उकर में किसी तरह कर कोई अलग अलग या भिन्नता हमनी के देखे नहीं मिलेला। तो कहल जाएला माने बेस रोचक समझे और समझाए कर भी कर में हमनी के फायदा होएला। और भाषा कर वैज्ञानिक ज्ञान प्राप्त करे ले भी हमनी के व्याकरण कर जरूरी होएला कि कौन सा शब्द कर कैसन उच्चारण करे है, कौन सा शब्द या ध्वनि के कैसे हमनी के लिखे है, ये सब एक तरह से भाषा वैज्ञानिक कर काम है के। तो ई सब से हमनी जब भाषा के नियम कानून से बांध देवल जाएला, व्याकरण से बांध देवल जाएला, तो हमनी के केकू के कोई भाषा जे लिखल है से के समझे के आसान हो जाएला, उके केकू समझाए है तो उके आसान हो जाएला। साथे साथ कोई अगर दूसरा आदमी मन है जेके नागपुरी भाषा सीखे कर मन करत है या कोइयो भाषा सीखे के मन करे है, तो कोइयो भाषा सीखे से पहले हमनी के उ भाषा कर व्याकरण के बारे में जाने बहुत जरूरी होवेला। बिना व्याकरण कर जानल कर हमनी उ भाषा के बारे में नहीं जाने सकीला। तो इस तरी से जब हमनी के देखली कि हियाँ कर जे आदमी मन रहे, जे अंग्रेज रहे, से हियाँ कर आदमी मन के जाने ले या हियाँ कर रहन सहन संस्कृति के जाने ले हियाँ कर भाषा के सीखे कर प्रयास कर ले। और ई क्रम में भाषा के जब सीखे के तो सबसे पहले उकर व्याकरण के जाने के, तो व्याकरण के जाने ले और बहुत कोई आदमी के जे भी दूसरा आदमी है से के सिखाए ले ई एच व्हिटली का सबसे पहला प्रयास रहलक एक किताब लिख ले हूँ, गंवारी डायलेक्ट्स ऑफ लोहरदगा छोटा नागपुर। ये 1896 में लिखल नागपुरी कर पहल किताब है के। राउरे मन याद रखबा कि कौन सा ऐसा किताब है के जे नागपुरी कर पहला व्याकरण है के, तो ई है के गंवारी डायलेक्ट्स ऑफ लोहरदगा छोटा नागपुर, जे कि 1896 में लिखल जा रहा है। और इके लिखे वाला रहे एडवर्ड हिमल्टन व्हिटली, जे कि हमनी ई एच व्हिटली का नाम से जानीला। तो ई जे किताब लिखल गेलक, लिखल व्याकरण तो है कि ई नागपुरी कर मुदा ई लिखल गेले लिखल गेलक अंग्रेजी में। तो शुरुआत में जतई भी व्याकरण नागपुरी के बारे में लिखल अंग्रेज मन लिखल, तो अंग्रेज मन अंग्रेजी में लिखल ताकि जे भी अंग्रेज हुई से हिया कर भाषा के उके समझ सके। तरी हमने देख ली कि अंग्रेज के अगर सिखाए है तो अंग्रेजे मन कर भाषा में ही लिखे हुई। तो ई तरी जे पहला व्याकरण लिखल गेलक उ रोमन लिपि में ही लिखल गेलक जे कि अंग्रेजी में रहे। अब हमनी इकर से आगे देखे के प्रयास करीला कि ई जे परंपरा है यानी नागपुरी लिखे के परंपरा के उके और भी लोग बढ़ालें और बहुत सारा नागपुरी कर व्याकरण JHARKHAND में लिखल गेलक। तो इकर से बहुत सारा सवाल आवेला। तो पहला तो हमने देख ली कि जे पहला नागपुरी व्याकरण में अठारह सौ छियानवे में ई एच व्हिटली जे रहे से किताब लिखले। एह तरी और भी बहुत सारा लिखले जेकर बारे में पूछल जाएला सवाल में, तो इके हमने एक एक करके देखे कर प्रयास करत ही। पहला किताब है कि grammar of the Nagpuri Sadani language, इके लिखले रेवरेंड कोनार्ड बुकावट उन्नीस सौ छः में और ई प्रकाशित होलक उन्नीस सौ चौदह में। तो ई तरी एक किताब ई होलक। अगला नागपुरी व्याकरण कर जे किताब है के notes on the Nagpuri Hindi, इके लिखले रेवरेंड ई एच व्हिटली उन्नीस सौ चौदह में। यह तरी अगला किताब होलक नागपुरी व्याकरण से संबंधित लैंग्वेज हैंडबुक सदानी, इके लिखले रेवरेंड फादर हेनरी फ्लूर। उकर बादे आलक ए सिंपल सदानी ग्रामर जेके लिखले पीटर शांति नवरंगी, एहो अंग्रेजियो भाषा में लिखल रहे। तो हियाँ रौरे मन देखा थी जतना ई जे शुरुआत में किताब लिखल गेलक से अंग्रेजी में और लिपि कर रोमन लिपि रहे। उकर बादे लिखले प्रोफ-, प्रोफेसर केसरी कुमार नागपुरी भाषा और साहित्य उन्नीस सौ छप्पन में। फिर आलक नागपुरी सदानी बोली कर व्याकरण इको लिखले पीटर शांति नवरंगी जे कि उन्नीस सौ पैंसठ में लिखल गेलक। फिर आलक नागपुरी भाषा का संक्षिप्त परिचय पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी द्वारा उन्नीस सौ इकहत्तर में। उकर बादे नागपुरी भाषा में शोध करना ई पूछल जाएला कि नागपुरी भाषा में पहला शोध करे वाला के रहे, तो हियाँ रहे श्रवण कुमार गोस्वामी। और श्रवण कुमार गोस्वामी जे रहे वो पहला शोध कर ले नागपुरी भाषा में और इकर जे नागपुरी का शोध रहक या है ना उके नाम देवल गेलक नागपुरी भाषा। और ई तरी आदिवासी जे पत्रिका रहे उकरो में मनोहर मिंज कर लिखल दरपुरवा मन हमनी के मिलेला। इकर साथे साथे और भी बहुत सारा आदमी मन हियाँ आला, चाहे पेपर वगैरह में चाहे किताब मने मैगजीन वगैरह में थोड़ा बहुत प्रयास करल गेलक कि नागपुरी के बारे में या नागपुरी के बारे में लोगों लोग के जागरूक करें और उकर व्याकरण के पहुँचाए। यह क्रम में दरपुरवा के तो हमने देख लेली। संत कुमार जे पांडे रहे एगो पेपर आवत रहे रांची में JHARKHAND में रांची एक्सप्रेस करके, जेकर में नागपुरी कर कुछ अंश के लिखवाए कर प्रयास कर लें और नागपुरी के आम आम आदमी तक पहुंचाए कर प्रयास करने उकर व्याकरण के समझाए कर प्रयास कर रहे। यह तर डॉक्टर गिरधारी राम गौंझू जे रहे वो नागपुरी सीखू करके एगो आर्टिकल लिखत रहे रांची एक्सप्रेस में ही आवत रह, आवत रहक और ये जे रहे व्याकरण से संबंधित ज्ञान के इकर में बतात रहे कि कैसन व्याकरण है के और इकर में किस तरह से नागपुरी व्याकरण कर धीरे धीरे डेवलप होला, क्या क्या हियाँ सीखे के लायक है। ये सब सारा चीज़ गिरधारी राम गोंझू हियाँ बतात रहे। गिरधारी राम गोंझू कर एक किताब लिखल है नागपुरी सदानी व्याकरण। ई गिरधारी राम गोंझू कर किताब लिखल है, इकर खास विशेषता का है तो एखन तक जितना भी नागपुरी व्याकरण लिखल जा रहे से मन या तो रोमन लिपि में लिखल जा रहा या तो हिंदी भाषा में लिखल जाए रहा। रोमन लिपि कहे के मतलब हो गलक अंग्रेजी भाषा में और देवनागरी लिपि में लिखल जा रहा यानी कि हिंदी भाषा में लिखल जा रहा। लेकिन पहली बार डॉक्टर गिरधारी राम गोंझू जो रहे नागपुरी सदानी व्याकरण के नागपुरी भाषा में ही लिख लें, यानी कि एखन जैसे हमनी पढ़त ही नागपुरी व्याकरण तो नागपुरी में ही पढ़त ही, तो से तरी पहले हिंदी में अंग्रेजी में लिख लें, फिर हिंदी में लिख लें। अब जे है गिरधारी राम गोंझू जे है एक नया शुरुआत कर लें और कह लें कि नागपुरी व्याकरण के नागपुरी में लिखल लिखले बेस रही, पढ़े वाला मने उके बहुत अच्छा तरीके से समझ सके ना। और इकर में जो उदाहरण मन देवल गेलक एकदम ठेठ नागपुरी कर देवल गेलक ताकि आदमी मन के समझे कर इकर में बहुत आसान हो जाए। तो ई तरी हमनी आज नागपुरी कर परंपरा और उकर आवश्यकता के बारे में देख ली कि कोई बोली के भाषा के नियम कानून में बांधल से उ थिर हो जाएला, उकर नियम कानून में बंधाया जाएला, तो कोई आदमी उकर अलग अलग रूप कर प्रयोग नहीं करेला। कोई बाहरी आदमी के अगर सीखे के है तो व्याकरण के पढ़ के उ भाषा के जान सकेला। तो अब हमनी जे शुरुआत में सवाल देख रही से के बनाए कर प्रयास करीला। तो पहला सवाल रहे नागपुरी भाषा का संक्षिप्त परिचय, जेके हमने देख ली कि पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी जो है ई किताब के लिख है, तो इकर बारे में हियाँ देवल जा है कि ई किताब कर बारे में कौन कथन सही है। तो व्याकरण भर है, व्याकरण संगे मुहावरा और कहावतों है, व्याकरण संगे मुहावरा कहावत और साहित्य निबंधों है, व्याकरण संगे मुहावरा कहावत भर है। तो इकर आंसर हुई ई किताब जो है कि नागपुरी व्याकरण से संबंधित है और यहाँ व्याकरण भर। अगला सवाल है नागपुरी सदानी व्याकरण किताब के लिखे में कौन सा भाषा का प्रयोग करल जाए है। तो गिरधारी राम गोंझू कर एखन तुरते हमनी देख ली कि गिरधारी राम गोंझू कर लिखल है के और ई जे है ऐसा पहिल किताब है के जेके नागपुरी व्याकरण के नागपुरी भाषा में लिखे कर प्रयास कर लेते। इकर आंसर हुई नागपुरी कर भैर। चलो अगला सवाल हमने देख रही रांची विश्वविद्यालय में नागपुरी भाषा कर पहला शोध करे वाला के है के तो डॉक्टर श्रवण कुमार गोस्वामी है के, जेकर शोध कर नाम रहे नागपुरी भाषा। एखन हमने इके तुरते देख ली तो नागपुरी भाषा एकर शोध रहे तो ई तरी हो गलक Shravan Kumar Goswami. Notes on the Gawari dialects of Lohardaga Chota Nagpur कौन लिपि में लिखल है। तो इकर तो हमने स्क्रीनशॉट पहले से भी है ना बहुत सारा जे दू गो वीडियो रहे सेकर में देखते आई और एखनो देख ली तो ई रोमन लिपि में रहे और अंग्रेजी में लिखल जाए रहे। तो उत्पाद सिपाही में इस तरीके के तरीके कर सवाल पूछल जा रहा है। तो रौरे मन के उम्मीद करेला ई वीडियो अच्छा लागत हुई और अगर अच्छा लागत है तो ये वीडियो के शेयर करूँ और एखन तक अगर सब्सक्राइब नहीं करूँ तो के सब्सक्राइब कर लेवा। डिस्क्रिप्शन में जो पिछला वीडियो हमने चर्चा करी सेकर बारे में देवल है तो उकर में जाओ और पिछला वीडियो के देखो। और अगला वीडियो हमने अगला अध्याय जे रही हमने कर तीसरा अध्याय रही तो रौरे मन देखते देखते रहा JHARKHAND COACHING CLASSES कर यूट्यूब चैनल। धन्यवाद।